हेलो स्टुदेंट्स टेर्डोफाइटा में यूनिट फस्ट हम लोगों ने कंप्लीट कर ली है आज सेकेंड यूनिट जैसा मैंने पताया था उसमें इंडिविज्वल मेंबर्स हैं और इंडिविज्वल मेंबर्स की स्ट्रेक्चर एंड रिप्रेक्शन तो चीजें हम इंडिविज्वल में में लाइको पोडियम अपने पास सबसे पहले है उसके बाद से लेजी निल्ला को देखेंगे तो सबसे इंपोर्टेंट चीज एक तो यह रहती है इंडिविज्वल में कि उनकी सिस्टेमेटिक पोजीशन क्या है क्योंकि कई पार एक नंबर के क्लांटी के बाद दे लॉफ तने पास है फिर हमने चार एक लाइकोफाइटा को मैं इसलिए आता रहा हूं कि सईलोफाइटा का इंडिविजोल मेंबर अपने इसमें नहीं लाइकोफाइटा का है तो इस तरह से één को oh फ़िर मैंने एक बात बताई थी अगर किसी ट्राइट फाइठ की लीफ के के बेस पे LEGUL means tongue-like structure है तो उसको लीग लोप Moscow में और अगर टंगром酒 के भी लीफ के क combos के वेसट पे किसी तरह की कोई लाइक स्ट्रेक्चर नहीं है इसलिए लाइकोफाइटा के नीचे या लाइकोपसिडा के नीचे मैं लिखूंगा इली गिलोपसिडा उसके बाद लाइकोपोडियल्स ओडर लाइकोपोडियसी फैमिली लाइकोपोडियम जीनस और उसके बाद लाइको पोडियम की चाहिए खलेवेटम स्पेशी जो हो सर्नूम हो सिर्येटम हो फ्लेगमेरिया हो तरह तरह किसपीशिज लाइको पोडियम की होती है कि systematic position जब अमने दिमान में आ जाती है तो फिर external morphology पे मैं आता हूँ external morphology में आप लोगों को पता चलेगा कि इरलाइकोपोडिम तो creep करता most of these places और उसमें जो stem होता है वो भी dichotomously branch दो-दो branches में divide होता है और इसकी roots भी dichotomously branch तो ये clearly जो main plant body is prophetic होती है roots stem leaves में differentiate होती है roots भी adventitious type की dichotomously branch stem इसका prostratally grow करता है और वो भी dichotomously branched होता है इसकी जो leaves होती है वो sacyl होती है sacyl का मतवर stockless है homophilus type की सारी leaves एक ही type की होती है leaves smaller होती है microphyllus type की है leaves में एक single derivative होता है जो unbranched होता है spirally arranged होती है इस तरह से जब ये plant mature होता है तो mature होने पर इनकी हर branch के apex पर टिप पर reproductive structure लगती है जिनको stobilus कहते है lycopodium is commonly called as club moss हम इसको नाम देते है club moss इस तरह से जब lycopodium की morphology अपने को आ जाती है तो इनकी internal structure देखते है कहने का मतलब इसके stem का section काटके देखते है इसकी root का section काटके देखते है जब anatomy अपने को समझ में आ जाएगी फिर हम reproduction पर चलेगे स्टोबिलस से start करेंगे स्टोबिलस की definition देखेंगी क्या होता है sporophils को देखेंगे sporangia की structure देखेंगे spores का formation कैसे होता है gametophyte जो प्रोथलस बनता वो किस तरह का बनता है sex organs कैसे लगते हैं और sex organs में from fertilization कैसे होता gamets का embryo का formation कैसे होता है यह फूरी structure हम लोग देखेंगे आज individual member start करते हम lycopodium systematic position बता हूं लाइकोपोडियम की लाइकोपोड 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 लाइकोड लाइकोपोड लाइकोड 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 ल लाइकोपोडियसी, लाइकोपोडियम, स्रेटम, इस तरह से फुरी सिस्टमेटिक पोजीशन अप्लेदिमाग वेड़िए, अब अगर इसकी morphology, एक्टरन ऑृफोजी जब गों देखते ह है कि इसका स्टम बता रहा हूं इस तरह से डाइकोटोमस्री, ब्राइच्ट यहिए देख हूं स्टम, और यह जो स्टम मैं बता रहा हूं कि इस स्टम पे जो रूट्स हर नोज से नीचे निखली रहेंगी और यह रूट्स भी ऐसे डाइकोटोमिसली बॉप्स फारा। छी पना continue very dependent टा की है और श्टम्ले जो लगी होती है सेसल स्पारली अरेंजट माइक्रोफिलस यह ऐसी माइक्रोफिलस टाइप की लीव्ज है माइक्रो का मतलब बता रहा है मैंने स्मॉल होती है लीव्ज और सैसा ही होती है यह इनके उपर अनब्राज में ड्रिप यह देखने अगर मैं लेबलिंग करना चाहूं तो यह एड्मिंटीशियस रूट्स यह स्टेल यह इस पर लीव्ज और हर ब्रांज के अपेक्स पे यह जो देखने हैं हम लोग यह रिप्रड़क्टिव स्टेक्चर और इन रिप्रड़क्टिव स्टेक्चर को क्या कहते हैं हम स्टोबिनस यह स्टोबिनस तो इसकी मोर्फोलोजी में क्या क्या चीज़े अपने को समझ में आ रही हैं देखो एक ही पॉइंट जो हम लोग पहले भी देख चुके में प्लांट बोड़ी इनकी स्पॉरोफिट होती है में प्लांट बोड़ी रूट स्टेब लिवज में डिफरेंशियट होती है देखो इदा एंड लिवज में डिफरेंशियट होती है रूट्स जैसे मैंने बताया भी आप लोगों को एडवन्टीशियस टाइप की है और एडवन्टीशियस का मतलब भी समझ में आता है रूट्स का ओरिजन जब रेडिकल से नहीं होता रेडिकल के लाबा प्रांट के किसी भी पार्ट से हो उसको हम एडवन्टीशियस को डाइकोटो मसली ब्रांज है बिल्कुल इसी तरह स्टैम की भी जब बात करते हैं प्रोस्ट्रेट है यह भी डाइकोटो मसली ब्रांज्ड है और यह जो लीव्ज है यह सैसाइल होती है माइक्रोफिलस है और अनब्रांज्ड मिडरे मिलती है यह मॉर्फलोजी होती है लाइकोटोडियों की जब यह मैचूर होता है तो इनकी ब्रांज्ड के एपेक्स पर टिप और एपेक्स पर क्या लगती है स्टोबिलस लेकिन जब हम उनकी इंटर्नल स्ट्रेक्चर मीन्स एनेटमी देखते हैं तो एनेटमी में ट्रांस्फर सेक्षन ओफ स्टैम देखें और एक ट्रांस्फर सेक्षन ओफ रूट देखें तो मैंने जब स्टीलर सिस्टम कराया था जब भी आपको एक बत बताई थे कि लाइको पोडियम की कौन से स्पेशिज है इसको पैचानना हो तो उसके स्टैम का सेक्षन काट लो किलियर कट अपने को समझ में आ जाएगा याद करो मैंने का था लाइको पोडियम की अगर स्रेटम स्पेशिज है लाइको पोडियम की अगर क्लेवेटम स्पेशिज है लाइको पोडियम की अगर सर्नुम स्पेशिज है तो इनको पैचानने के लिए मैंने बताया था कि actinosteel अगर अपने को देखनी हो तो इस spaces में मिलेगी प्लैक्टो स्टील अगर अपने को देखनी हो तो इस में मिलेगी और अगर mixed proto-steel देखनी हो तो particular इस species में मिले कहने का मतब स्टील से हम identify कर सके सबसे बहार अपने को ट्रांसवर सेक्शन में अपिडर्मिस दिखेगी यह देखो यह अपने पास अपिडर्मिस हो गई इसके बाद जो cortex होता है वो cortex three regions में differentiate होता है और innermost जो layer होती है उस cortex की उसको हम endodermis नाम देते हैं आप लोग जानते ही है यह endodermis यह pericycle और इसके बाद अंदर अगर जाइलम इस तरह का है के नहीं का मतलब star shift है इस तरह का तो ऐसी स्टील को हम actinose प्लेक्टोस्टील कहते हैं प्लेक्टोस्टील कहते हैं और आप लग लग पैचिज में हो तो mixed proto-steal कहते हैं इस स्टील से पता चलता है कि यह सरेटम की अब देखो जो कोटेक्स है, it is differentiated into three regions, किसमें, आउटर कोटेक्स, मिडल कोटेक्स, और एक, इनर कोटेक्स, आउटर और इनर कोटेक्स तो ऐसे पेरिन काइमा के बने होते हैं, यह देखो, loosely arranged, thin walled, पेरिन कामेटर सेल्स के, और जो मिडल कोटेक्स है, mechanical support देने के लिए, यह स्क्लेरिन काइमा का बना होता है, मिडल कोटेक्स is made up of स्क्लेरिन काइमा, थिक walled, dead, cells होती हैं, यह लिगनिफाइट, और यह स्क्लेरिन काइमा, और इनर कोटेक्स फिर पेरिन काइमा का बना होता है, thin walled है, loosely arranged है, leaving है, intercellular spaces है, इस तरह की structure अगर हम लोग देखते हैं, यह तो क्या हो गया, जाइलम, यह क्या हो गए, लोयम, यह क्या हो गई, endodermis, और यह क्या, pericycle, यह हो गई अपने पास stand की structure, transfer section, इसके comparison में अगर root का transfer section कारते हैं, तो root में भी एक तो यह epidermis दिखेगी यह अपने को, यह देखो, इस पे root hairs देखेंगे, unicellular, यह root hairs, steel के जब बात होती है, इसमें proto-steel तो है, लेकिन important चीज होती है, जाइलम कैसा, यह endodermis ऐसी ही जैसी वेने इसमें देखी थी, उसके बाद यह pericycle, structure ऐसी ही होगी, और इसका जो जाइलम होता है, वो die-arch type, और die-arch में यह इस तरह की c-safed, इस तरह की c-safed, यह u-safed, यह inverted u-safed, ऐसा आप हो सकता है, तो most of the conditions में इस तरह की inverted u-safed जाइलम होता है, और इस जाइलम में दो strand जाइलम के दिखते हैं, इसलिए इसको कहते हैं, die-arch type का, यह देखो, यह दो strand यह proto-gyalum, proto-gyalum, यह metagalum, और इसके around यह flowing होगा ही, पाकि cortex इसका two regions में differentiate होता है, एक outer cortex, और एक inner cortex, यह root hairs unicellular, यह epidermis, और यह outer cortex tip volt, स्क्लेन काइमा का बना हुआ, जो भी देखा हम लोगों ने, और inner cortex, पैदन काइमा का, या फिर कुछ स्पीसिज में हम लोग उल्टा देखें, पैदन काइमा का, और यह thick world inner cortex, लेकिन अटोडर्मिस और पेरिसाइकल और यह जाइलम का strand, इस condition को हम जिसमें, दो proto-gyalum के strand दिखते हों, टाइयार्क जाइलम कहते हैं, तो ऐसी इनकी internal structure होती है, stem और root की, अब अगर हम लोग बात करें इनके reproduction की, जब reproduction देखते हैं, तो reproduction में भी, वेजिकेटिव reproduction भलाई fragmentation यह हो जाए, लेकिन important चीज हम sexual reproduction की बात करेंगे, और reproductive structure को, क्या नाम देएंगे, strobilis, reproductive structure of lycopodium is known as strobilis, यह जो strobilis है, इसकी definition भी आप लोगों को आती है, इसे जाएंगे, आए परफिल्स, आएंगे, इसे पहरींगे चुम्पक्त, एड देफों एक कों लाइक स्ट्रैक्टूर तो उसको नाम देते हैं स्टोबिलस तो जब सारी इस प्रोफिल्स compactly arranged होके यह देखो यह आइसी कॉंपेक्टली अरेंजड होके ओन लाइक एस्टेक्चर बना लेती हैं तो उसको स्टोबिलस कहते हैं इंप्रोटन चीज आपको कम समझ में आएगी जब इस स्टोबिलस का मैं एलस काड़ें एलस का मतलब भी आप समझ जाएंगे मतलब इसका आपको यह अरेंजमेंट बहुत अच्छे से दिख सकता है यह देखो यह आपको स्परोफिल्स हैं यह स्पोरेंजिया है स्पोरेंजिया है तो इस पोरंजिया के अंदर जो बनते हैं ये स्ट्रेक्चर जो आपको दिखरी है ये स्पोर्स हैं और सारे स्पोर्स सिमिलर साइज्ड के हैं इसलिए आप लोग बहुत अच्छे से बता सकते हैं कि ये होमोस्पोरी टेड़ूफाइटा है तो ये क्या है स्पोर्स है अगर ये हीट्रो स्पोरी होता ना तो मैं इनको माइक्रो मेगा स्पोरिंजिया कहता माइक्रो मेगा स्पोरो फिल कहता तो इस तरह से ऐसी लोनिटूडिनल सेक्षण होता है किसका स्टोभिलस का और ये सम्स्र्वाइब कर्दों कि डाने गया दोगी होती है। याद रॺनिंग के स्पुर्मेंट कैसे होता है। ऐसा कोई क्यूश्चन आ जाए lone summit of लिऊ बेभी इस सथे पहले पता है कि स्पुर्मन का डालक्मेंन्ट U-sporangiate type का होग रहा है तैसा U-sporangiate type का इसका मतलब भी आना चाहिए when sporangium develops from group of superficial initial cells when sporangium develops from group of superficial initial cells sporangium का development जब कहने का मतलब group of cells होता है U-sporangiate कहलाता है इन में से अगर मैं एक single sporangium लूँ यह दी मतलब वो single initial cell होई है हलाकि group होता है लेकिन उस group में से मैं एक cell में कैसे division होता होगा मैं उसमें division लेकि आपको बता हूँ तो देखो एक मैं सबसे पहले पेरी किलने डिविजन कराता हूँ बिल्कुल ट्रांस्वर्ज डिविजन के जैसा होगा तो यह तो प्राइमरी प्राइमरी स्पोरोजीनस सेल बनेगी बहुत जादा दिमाग लगाने की जुरद नहीं है इस प्राइमरी प्राइमरी सेल में पेरी किलने डिविजन एड अंटिकिलनल डिविजन दोनों साथ होते हैं तो एक three-layer structure बनती है और उसको हम sporangial wall कहते है और इन टेड़ूफाइट्स में ये sporangial wall differentiate रहती है three-layer में outer sporangial wall inner sporangial wall और inner most sporangial wall को हम tapitum कहते हैं इस 33-layer structure है और primary sporogenous cell में सारे के सारे irregular divisions होते हैं और irregular division से sporogenous tissue बनता है अगर मैं आपको एक structure समझाओं किसी भी एक इस sporangium की तो देखो ध्यान से ये मेरे पास sporangium ये मेरे पास sporofil तो इस sporangium की ये wall ये outer wall sporangial wall ये देखो ये inner sporangial wall ये इस का tapitum inner most layer ये तो होगई sporangial wall और अंदर जो tissue मिलेगा ये ये irregular division से बना tissue इसको हम कहते है sporogenous tissue sporogenous tissue ये outer sporangial wall ये inner sporangial wall और ये अपने पास tapitum इस sporogenous tissue की हर एक एक cell को आपको ध्यान होगा ब्रायोफाइटास से ही spore mother cell कहते हैं और spore mother cell में होता है meiosis और उससे spores बनते हैं और ये हुआ haploid अब तक root stem, leaf, stobulus, sporophyll, sporangeum, sporogenous tissue, spore mother cells, everything is deployed लेकिन spore mother cell में meiosis होके haploid spores बनते हैं और spore is the first cell of gametophyte इस spore के germination से ही gametophyte बनेगा अब तक ये सारी चीज़े इस plant पे कहां हो रही थी इस stobulus में और यहां से spore soil में चले जाते हैं और वहां जाके कैसा gametophyte बनाएंगे gametophyte किस तरह का होगा sex organs कैसे लगेंगे fertilization कैसे होगा mdo का development कैसे होगा पूरे lycopodium की life cycle क्या है ये next time पे देखेंगे thank you